Shrimad home remedies में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि ये जो एक जनवरी को हम नया साल मनाते हैं ये कब शुरू हुआ, कैसे मनाया जाना शुरू हुआ और हमारा जो सनातन धर्म है वो क्या कहता है। देखिए, हमारे सनातन धर्म के हिसाब से सृष्टि का जो आरंभ है वो चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से हुआ था। इस हिसाब से चैत्र शुक्ल प्रतिपदा मतलब जो गुड़ी पर्वा पड़ेगा, महाराष्ट्र में गुड़ी पर्वा होता है, उस वर्ष को, उस दिन को नौ वर्ष मनाया जाना चाहिए। उस दिन को एक जनवरी को नौ वर्ष मनाना हमारी संस्कृति के हिसाब से मैच नहीं करता है। केवल प्रचार पाने के लिए ऐसी परंपरा की स्थापना करना अनुचित है। जितने भी धर्माचार्य हैं, जितने भी विद्वान लोग हैं, वो अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से नौ वर्ष मनाने को अनुचित मानते हैं। उनका कहना यह है कि भारतीय धर्म शास्त्र और संस्कृति के हिसाब से नौ वर्ष मनाने की अपेक्षा हम नौ वर्ष नहीं मना रहे, हम पाश्चात्य संस्कृति के अंधी दौड़ में शामिल हो रहे हैं और उस अंधी दौड़ में शामिल होते हुए हम एक जनवरी को नया वर्ष मना लेते हैं और ये सारी सारी की चीज़ें जो हैं वो हमारी संस्कृति को विकृत करने के समान है। अभी हम ये आपको बताते हैं कि एक जनवरी को नौ वर्ष दिवस किसने और कब मनाना शुरू किया। देखिए, जो नया साल है वो ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार एक जनवरी को होता है। अलग अलग संस्कृतियों के अपने कैलेंडर और अपने नौ वर्ष होते हैं। दुनिया के देश अलग अलग समय पर नया साल मनाते हैं। विभिन्न संप्रदाय के नौ वर्ष जो होते हैं, जो समारोह जो होते हैं, वो अलग अलग टाइम पे होता है और इसका महत्व भी उनकी संस्कृतियों के हिसाब से भिन्न होता है। ऐसा माना जाता है कि नया साल का उत्सव चार हज़ार साल पहले बेबीलोन में मनाया जाता था, पर तब यह वर्ष इक्कीस मार्च को मनाया जाता था, जो कि वसंत के आगमन की तिथि मानी जाती थी। तो कहीं ना कहीं वहाँ पे ऋतु जुड़ा हुआ था, हमारी एक ऋतु थी, तो कुछ ना कुछ वहाँ पे एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट था, कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें रही होंगी। अभी प्राचीन रोम में भी नव वर्ष उत्सव जो था तभी मनाया जाता था, वही उसी तारीख को। फिर रोम के बाद था जूलियस सीजर ने ईसा पूर्व पैंतालीसवें वर्ष में जूलियन कैलेंडर की स्थापना की। तब विश्व में पहली बार एक जनवरी को नया साल का उत्सव मनाया गया। ऐसा करने के लिए जूलियस सीजर को उससे पिछला साल यानी ईसा पूर्व ईस्वी छियालीस को चार सौ पैंतालीस दिन का करना पड़ा था।
हिंदू मान्यताओं के अनुसार ईश्वर ने दुनिया को सात दिन में, इन सात दिनों के बाद नया वर्ष मनाया जाता था। यह दिन ग्रेगोरियन कैलेंडर के मुताबिक पाँच सितंबर से पाँच अक्टूबर के बीच आता है। तो हिंदुओं का नया साल तो चैत्र नवरात्रि से पहले आ जाता है। तो इस देश में अलग अलग नामों से हमारा मनाया जाता है। जैसे मारवाड़ी का है तो मारवाड़ी का नया साल दीपावली के दिन है, गुजराती का दीपावली के दूसरे दिन है। तो ये हमारा नए साल की चीज़ें हैं और हम चाहते हैं कि नया साल आपको मुबारक हो और आप भी नया साल मनाएं, क्योंकि आप भी पाश्चात्य शैली से ही जुड़े हुए हैं। आज हम हर लोग जुड़े हुए हैं, तो आप सबको नया साल मुबारक हो। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।